आपको पता है हमारे कपड़ों में भी plastic है? हमें लगता है plastic pollution का मतलब ये या ये, पर एक major source of plastic pollution है हमारे कपड़े। हाँ, और इसके बारे में किसी को नहीं पता। आपने शायद polyester, nylon, acrylic या दूसरे सिंथेटिक फाइबर्स का नाम सुना होगा या अपने कपड़ों के लेबल्स पे देखा होगा। ये सब plastic के ही अलग अलग फॉर्म्स हैं और आजकल वर्ल्ड के 60 परसेंट कपड़े इनसे बनते हैं। इनफैक्ट polyester का दूसरा नाम ही पेट है, जैसे पेट बॉटल्स, और इसीलिए पेट बॉटल से भी वापस कपड़े बन सकते हैं, जैसे मोदी जी की ये जैकेट। पर प्रॉब्लम यह कि हर बार धोने के बाद इन कपड़ों से निकलते हैं पतले plastic के फाइबर, जो इतने पतले होते हैं कि वॉशिंग मशीन के फिल्टर भी इन्हें पकड़ नहीं सकते और कभी कभी ये खाली माइक्रोस्कोप के अंदर दिखते हैं। घूम फिर कर ये माइक्रोफाइबर जाते हैं ओशंस में, फिर वहां से मछलियों के अंदर और फिर वापस हमारे पेट के अंदर। अब सोचिए दुनिया भर में ऐसे कितने कपड़े धुलते हैं और ऐसे कितने माइक्रोफाइबर इन कपड़ों से निकलते होंगे। सोल्यूशन, जितना हो सके पहनिए नेचुरल फाइबर्स के कपड़े, और अगर कुछ नया सीखा हो तो आगे शेयर करें।